नमस्कार मैं हुई आसमीर सुशान सिंग राजपूत की मौत के बाद बॉलिवूट की कुईन कंगना रनौत ने सबसे पहले नेपोटिजम का मुद्दा उठाया था कंगना के स्टेट्मेंट के बाद इस मुद्दे को लेकर अभी तक बहस चल दी है वही हाली में सुशान के फैमिली लॉयर विकास सिंग ने कहा था कि कंगना इस केज के जरीए अपना अजेंडा उठा रही है इसके बाद कंगना को सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जाने लगा था हाला कि लोयर विकास सिंग का कहना ये नहीं था बलकि उन्हों ने ये भी बताया था कि कुछ चीजे कंगना ने एकदम सही बोली लेकिन कुछ लोगों ने उनके इस बयान को गलत तरीके से तोड़ मडोर कर पेश किया था जो कि सोशल मीडिया पर काफी वारल हुआ था वहीं अब सुशान्त की बहन श्वता ने कंगना को सपोर्च करते वे वक्षील का नया विडियो शेर किया है जिसमें वो कह रहे हैं कि उन्हें और परिवार को कंगना से कोई दिक्कत नहीं है श्वता ने लिखा है मैं भाई के सभी वारियर को सेल्यूट करती हूँ आप सभी हमारी ताकत है और रियल हीरो है अभी हम सभी को साथ रहना है इसलिए सभी से रिक्वेस्ट है कि सभी साथ रहे और एक दूसरे को समझे अब सुशान की बहन का शुक्रिया दा करते वे कंगना लिखती है शुक्रिया श्वता दी इन शब्दों के लिए धन्यवाद मेरे खिलाफ सभी अफवाहों को दरकिनार करने के लिए धन्यवाद वहीं कंगना के स्ट्रीट पर रप्लाई करते वे सुशान की बहन श्वेता ने लिखा है Stay strong and fight on बता दे कि सुशान सिंग राजपूत की मौत के बाद सही कंगना नेपोटिजम पर बोल रही है उन्होंने बॉलिवुड में आउटसाइडर्स के साथ कैसा बुरा वहवार किया जाता है इसकी पोल खोली थी साथ ही उन्होंने बॉलिवुड की बड़ी बड़ी हस्तियां जैसे करन जोहर महेशपट और आदित्य चोपडा पर भी नेपोटिजम को बढ़ावा देने का आरोप लगाया था